हे गाइस, नमस्ते, मैं Annu Kumari, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel the nursing Bihar में। आज का हमारा टॉपिक है प्रेगनेंसी के दौरान खट्टा खाने का मन क्यों करता है, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं, क्या इससे इम्यूनिटी पावर आपका स्ट्रॉन्ग होता है, क्या शिशु के विकास में मददगार है। तो चलिए जानते हैं इन्हीं सारे सवालों के जवाब। अगर आप Pregnant हैं तो आपको यह वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को कुछ ना कुछ खाने की क्रेविंग होती है। कभी उन्हें तीखा मीठा खाने का दिल करता है तो कभी खट्टा। इस दौरान ज़्यादातर महिलाओं को खट्टा खाने का मन करता है, लेकिन मन में यह सवाल भी आता है कि क्या खट्टा खाना सही है। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान खट्टा खाने का मन क्यों करता है और यह आपकी सेहत के लिए कितना सही है। दरअसल प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं के शरीर में बहुत से हार्मोन बदलाव होते हैं, जिसके कारण उन्हें खट्टा खाने की क्रेविंग होता है। वहीं ये क्रेविंग गर्भावस्था में लो सोडियम की वजह से भी होती है, जिसके कारण महिलाओं को कभी कच्ची कैरी खाने की इच्छा होती है तो कभी अचार। क्या खट्टा खाना आपके लिए फ़ायदेमंद है? खट्टी चीज़ें जैसे कि नींबू, कच्चा आम, आंवला या फिर अचार खाना गर्भवती महिला के लिए फ़ायदेमंद होता है, लेकिन एक लिमिट तक। वहीं यह महिला की प्रेगनेंसी केस की हिस्ट्री जो होती है उस पर भी निर्भर करता है, उसे खट्टा खाना चाहिए या फिर नहीं। ऐसे में बेहतर होगा कि आप इसके बारे में अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। अब सवाल यह उठता है कि क्या खट्टा खाने से इम्यूनिटी पावर भी स्ट्रांग होती है? तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले जो कच्चा आम होता है, आंवला और फिर गाजर, इन सब चीज़ों को खाने से इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होता है। इसमें विटामिन, कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम और फिर अन्य पोषक तत्व होते हैं जो गर्भवती महिला के इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। हालांकि कोशिश करें कि जब अचार चटनी की क्रेविंग अचानक हो तो इसका सेवन ज़्यादा बिल्कुल भी ना करें। साथ ही आपको यह भी ध्यान में रखना होगा कि बाज़ार की बजाय घर पे बना हुआ ही अचार खाएं। दुरुस्त पाचन क्रिया, अचार में मौजूद बैक्टीरिया गर्भवती की आंत में पहुंचकर गुड बैक्टीरिया को बढ़ाने में मदद करता है, जिससे पाचन क्रिया बेहतर होती है। खाना जल्दी और आसानी से पचता है और अपचय और जलन की शिकायत भी दूर होती है। अब सवाल यह उठता है कि क्या अचार खाना शिशु के विकास में मददगार है? प्रेगनेंसी के दौरान शिशु और बच्चे के विकास के लिए माँ के शरीर में पोटेशियम, सोडियम जैसे खनिज तत्वों का बैलेंस बना रहना बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही अचार का सेवन इस दौरान शरीर में खनिज तत्वों का बैलेंस बनाए रखने में मदद करता है। साथ ही अचार में कई तरह के मसाले पड़ते हैं, जैसे कि राई, हींग, कलेंजी, सौंफ आदि, जो कि गैस की समस्या से भी बहुत ज़्यादा राहत पहुंचाता है।
प्रेगनेंसी में खट्टा खाना फायदेमंद होता है, लेकिन अधिक मात्रा में इसका सेवन सेहत को नुकसान भी पहुंचा सकता है। अधिक खट्टा खाने से पाचन की क्रिया खराब हो सकता है और इसके साथ डिहाइड्रेशन की समस्या का भी सामना करना पड़ सकता है। खट्टी चीज़ों में विटामिन सी होता है, जिसका अधिक मात्रा में सेवन करना Garbhpat का कारण भी बन सकता है। अधिक खट्टे का सेवन करने से आपको कब्ज, दस्त और फिर गर्भाशय संकुचन की समस्या भी हो सकती है। गले में इन्फेक्शन की समस्या भी हो सकती है। इससे आपको ब्लड शुगर से जुड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, जो डिलीवरी के समय आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती है। इसी के साथ आज का हमारा यह टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं दूसरे वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। स्वस्थ भारत, समृद्ध भारत, एक कदम स्वास्थ्य की ओर।